एक बच्चे की दुनिया तीन लोग हैं, एक बच्चे की दुनिया केवल तीन लोग हैं, माता, पिता और सिक्षक। दोस्तों, जिस दिन एक बच्चे का इन तीन लोगों से विश्वास उठ जाता है, उस दिन पूरी दुनिया से विश्वास उठ जाता है। ये तीन लोग उसके लिए अतिमेहत्पूर्ण हैं, तो एक परिवार केवल खाने पीने का केंद्र नहीं है, सही अर्थों में उन उचाईयों के साथ आपस में जीने का केंद्र है, देखो किनी बच्चों को यह उसाहित करना पड़ा कि तुमको बहुत पैसा कमाना है, ऐसा ब परिवार में जी रहे हैं, वो उसमें कमिनिकेट हो गया, जिस चीज को हम परिवार में जी रहे हैं, वो उसमें कमिनिकेट हो गया, क्या कमिनिकेट नहीं हुआ, संबंद महत्पूर्ण है, कि साधन महत्पूर्ण है, संबंद महत्पूर्ण है, यदि संबंद महत्पूर्ण है हमारा संबन तो दिवाली के दिन तै हो जाता है कि डब्बे का भार किसका कितना होगा तो दोस्तो दिवाली में डब्बे के वजन से पता चलता है कि हमारी जिंदगी में कौन कितना महत्पूर्ण है, हमारी जिंदगी में कौन महत्पूर्ण है, जो मेरे को धन और पद दिलाने में सायक है वो मेरे लिए सबसे महत्पूर्ण है बाप बड़ाना भाईया, सबसे बड़ा रुपईया यदि बच्चे को ये समझ में आ गया है, रोज रोज लोस देखके तो वह क्या चीज के लिए कोशिश करेगा, वह सम्बंद के लिए कोशिश करेगा, कि साधन के लिए कोशिश करेगा, एक छोटा बच्चा जब स्कूल में आता है, वो तो मा को ढूंगता है, पर प्रॉब्लम ये हुई है कि उसकी अपनी मा में भी टीचर की आत्मा आ गई है, उभी पूस्तिया होमवर्ग किया के नहीं किया, बच्चा चारों तरफ से घिरा हुआ है, घर में जाता है होमवर्ग स्कूल में जाता है होमवर्ग, उसके बाटूशन में जाता है होमवर्ग, इसका अर्थ ये हुआ, हमने भी संबंद को महतपूर्ण माना है, कि साधन को महतपूर्ण माना है, संबंद हम चाहते हैं, महत तो साधन को दिया है, मांक्स कितने आए, और मांक्स किस बात के लिए है, Marks किस बात के लिए है, कि पैसा कितना मिलेगा, तो इसका अर्थ ये निकला कि कही न कहीं हमारी मानसिक्ता में भी सम्मंध कम important है, पैसा ज्यादा important है, इसलिए हमारा सारा focus पैसे पे चला गया.